उडिशा के दीना मांजी की खबर को भी कोई भूला भी नहीं था कि सूबे के मलकान गिरी से समाज और सिस्टम को शर्म सार करने वाली कुछ और तस्वीरे आई हैं जहां 6 साल की बच्ची की एम्बूलेंस में मौत हो गई तो एम्बूलेंस वाले ने शफ को घर पहुचाने से इंकार कर दिया 6 किलोमीटर तक बच्ची के शफ को लेकर पिता रोड पर चलता रहा दरसल 6 साल की बिमार बेटी वर्शा को इलाज के लिए प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र में भरती कराया गया था जहां से कल उसे मलकान गिरे के एस्पताल के लिए रैफर कर दिया गया एंबुलेंस में बिमार बीटी को लेकर माता पिता रवाना हुए लेकिन रास्ते में ही बीटी की चांच चली गई जैसे ही इस बारे में एंबुलेंस में मौजूद करमचारियों को मालूम हुआ तो उन्होंने शफ को खर ले जाने से इंकार कर दिया रास्ते में कुछ लोग मिले तो पिता ने पूरी बात बताई फिर जाकर लोगों ने एक नीजी गाड़ी का इंतिजाम किया और वर्षा की शफ को गाउं पहुंचाया गया मीडिया में मामला सामने आने के बाद कलेक्टर ने पूरे मामले की जांच के आदेश दे दिया है जबकि एंबुनेस में मौजूद स्वस्थे कर्मियों के खिलाफ मुकदमा दर्श कर लिया गया है एक बार फिर इंसानियत का जनाजा देखने को मिला जहां जांच के आदेश दू दे दिये गए लेकिन सवाल ये है कि आखिर कब तक? कब तक ऐसे तस्वीरे सामने आती रहेंगी? देखते रहे जी बिलाएव